जब आप आदुनिक कला और वास्तु कला का प्रियोग एक साथ करते हैं तो क्या होता है? दुनिया में कई तरह की विचित्र और अनोखी इमारते हैं जो हमारा ध्यान अपनी ओर आकर्शित करती हैं आज हम जानेंगे दुनिया की चार सबसे अनोखी और अद्भुत इमारतों के बारे में इसे एक पुस्तक चित्रकार जन मार्किंग के कामों के लिए स्रद्धांजली के रूप में साल 2004 में बनाया गया था यह पोलेंड देश के सोपोत शहर के लोकप्रिये मोनिसक स्ट्रीट पर बना हुआ है यह वैकी स्ट्रक्चर यानि निराले ढाचे में बनी इमारत है और यह दुनिया की अजीब इमारतों की रैंक में शामिल है दिसंबर 1986 में लोटस टेंपल को लोगों के लिए खोला गया था इसे इरानी वास्तुकार फरी बोर्ज सहबा ने डिजाइन किया था इस कला के लिए उन्हें कई पुरसकार भी मिले साइमन डेल और उनके फादर इनलो ने इस आराम दायक वुडलेंड घर को सिर्फ चार महिनों में बनाया था इसे हॉबिट हाउस भी कहते हैं इस घर की खासियत यह है कि सर्दियों में गर्म और गर्मी में ठंडा रहता है पुर्तगाल के गर्मीर इलाके में दो पत्थरों के बीच सेंडविच इस हाउस को स्टोन हाउस के नाम से जाना जाता है उत्तरी पुर्तगाल के फेफे पहाडों में चार बड़े पत्थरों के बीच में बनाया गया था इसमें सुविधाओं की कमी नहीं है इसमें एक फायर प्लेस और एक स्विमिंग पूल भी है वैसे इसमें आपका पसंदीदा कौन सा है इसे प्रकार की और भी मज़ेदार जानकारियों के लिए जुड़े रही है गुरुशाला के साथ